गुड इवनिंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे वायुमंडल की संरचना के बारे में स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर के बारे में। और इससे पहली क्लास में हमने देखा था वायुमंडल का संगठन क्या है कंपोजिशन क्या है, वो देखा हमने कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं। और आज हमारा फोकस रहेगा एटमॉस्फेयर की संरचना पे या वायुमंडल की संरचना पे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि जो पृथ्वी का जो वायुमंडल है या एटमॉस्फेयर है, उसकी जो स्ट्रक्चर है, उसमें बहुत सारी संकेंद्रीय परतें पाई जाती हैं, जिनको मंडल भी कहते हैं, जोन कहते हैं या उनको लेयर्स कहते हैं। प्रत्येक परत की एक विशेषता होती है, कुछ करेक्टरिस्टिक्स होती है, जिनको अभी हम देखेंगे। इसके साथ ही यदि आप वायुमंडल का विस्तार देखोगे तो धरातल से 800 किलोमीटर की ऊंचाई तक जो वायुमंडल है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो हमारे अध्ययन का जो विषय क्षेत्र है वो ये 800 किलोमीटर तक की ऊंचाई ही है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें पता होनी चाहिए कि वायुमंडल का जो घनत्व है और दाब है, साथ ही जो तापमान है, उसमें ऊंचाई के साथ क्या परिवर्तन होता है। जैसे जैसे हम हायर एल्टीट्यूड्स की ओर जाते हैं या ऊँचे क्षेत्रों की ओर जाते हैं तो घनत्व और दाब में किस प्रकार से परिवर्तन देखने को मिलता है उसको हम देखते हैं। वायुमंडल के घनत्व, तापमान और संगठन, इसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ परिवर्तन देखा जाता है। जैसे जैसे हम धरातल से ऊपर जाएंगे उस पर उनमें जो तीनों जो वेरिएबल्स हैं, घनत्व, तापमान और संगठन, इनमें परिवर्तन दिखाई देता है। और ये परिवर्तन कैसा होता है देखिए, धरातल पर वायु का घनत्व सर्वाधिक होता है। जहाँ तक घनत्व की बात है, धरातल के समीप जो वायु होती है वहाँ पर इसका घनत्व सर्वाधिक होता है और ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ इसमें कमी आती है, ये घटता जाता है। साथ ही वायुमंडल के विभिन्न परतों में तापमान परिवर्तन की दर भिन्न भिन्न होती है। विभिन्न परतें जैसे क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ठीक है, आ, इसी प्रकार से और भी जो परतें हैं उनमें तापमान परिवर्तन की दर भिन्न भिन्न होती है। जैसे उदाहरण के लिए आप देखेंगे तो जो क्षोभ मंडल है उसमें जैसे हम ऊपर जाते हैं, ऊंचाई पर जाते हैं, तो तापमान में कमी देखने को मिलती है। उसको भी देखेंगे हम अभी जब क्षोभ मंडल पढ़ेंगे। साथ ही अन्य जो मंडल हैं, अन्य जो परतें हैं, उनमें भी तापमान में परिवर्तन की दर जो है वो अलग-अलग होती है। ऐसे ही गैसों के सांद्रण, सकल, यदि आप गैसों के सांद्रण की बात करते हैं तो सकल वायुमंडलीय द्रव्यमान, वायुदाब और मौसमी परिघटनाओं की दृष्टि से वायुमंडल का जो 50% भाग है वो मात्र 5.6 किलोमीटर की ऊंचाई तक विस्तृत है। इसी प्रकार से यदि आप 97% भाग लोगे वायुमंडल का तो वो मात्र 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही निहित है। ठीक है, 29 किलोमीटर की हाइट है या एल्टीट्यूड है, उतनी ऊंचाई पर जो वायुमंडल का 97% भाग है वो संकेंद्रित है।
इसी प्रकार से देखिए, धरातल का जो निकट सतह है वहाँ पर भारी गैसें पाई जाती हैं, जैसे ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन की मात्रा धरातल के पास ज़्यादा है, क्यों है? क्योंकि वो भारी है। इसी प्रकार से जो हाइड्रोजन और हीलियम है वो हल्की गैसें हैं, तो वो वायुमंडल के ऊपरी स्तरों में देखने को मिलती है। वायुमंडल की परतीय संरचना, वायुमंडल का, वायुमंडल की जो संरचना है उसको जब हम वर्गीकृत करते हैं तो उसको हम दो आधारों पर वर्गीकृत करते हैं। पहला तापीय आधार पर और दूसरा है रासायनिक विशेषताओं के आधार पर। तो हम दोनों वर्गीकरण देखेंगे, तापीय आधार पर भी देखेंगे और रासायनिक विशेषताओं के आधार पर भी देखेंगे। ठीक है, पहले ये डायग्राम देख लेते हैं। इस डायग्राम में ये बताया गया है कि जो घनत्व है उसमें किस प्रकार से परिवर्तन होता है और दूसरा डायग्राम है वो दिखाता है कि प्रेशर प्रोफाइल कैसी है, दाब में ऊंचाई के साथ किस प्रकार से परिवर्तन देखने को मिलता है। आप जब घनत्व की बात मैंने अभी बताई, जो धरातल के समीप वाले भाग हैं वहाँ पर घनत्व ज़्यादा है और ऊपर जाने पर ये विरल होता जाता है। जैसे इस डायग्राम में आप देखेंगे, ये धरातल है, अर्थ पृथ्वी का, पृथ्वी की सतह है, ये धरातल है। इसके पास जो है वायु के घनत्व, वायु के कणों की जो बीच की दूरी है वो बिल्कुल कम है, मतलब जो डेंसिटी है वो, घनत्व जो है वो अधिक है। जैसे ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे घनत्व की मात्रा में कमी आएगी, यहाँ पे कमी आ रही है और यहाँ पे जो घनत्व है वो सर्वाधिक है। इसका मतलब क्या हो गया कि डेंसिटी डिक्रीजेज विद एल्टीट्यूड, जैसे जैसे हम ऊंचाई की तरफ जाएंगे तो जो घनत्व में है वो कमी आती जाएगी। यह है आपका प्रेशर प्रोफाइल। प्रेशर प्रोफाइल देखोगे आप, दाब का वितरण देखोगे ऊंचाई के साथ, तो जो सतह है, धरातल है, वहाँ पर जो है सागर तल पर जो प्रेशर है वो है one zero one three point two millibar. और जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं उसी प्रकार से इसमें जो आपकी दाब में है वो कमी आती जा रही है और एक समय के बाद में ये जो दाब है वो कांस्टेंट हो जाता है। ठीक है, पहले जो कमी होती है वो थोड़ी फास्ट होती है, तेज़ होती है, त्वरित होती है, उसका ग्रेडियंट ज़्यादा होता है और जैसे जैसे हम और ऊंचे जाएंगे उसी प्रकार से इसमें जो है वो ये कांस्टेंट होता जाता है। तो हमने देखा कि किस प्रकार से ऊंचाई पर जाने पर जो डेंसिटी है वो कम होती है और जो प्रेशर है वो भी कम होता है। अब हम वर्गीकरण देख रहे हैं। पहला जो वर्गीकरण है वो है तापीय विशेषताओं के आधार पर और जो अगला वर्गीकरण देखेंगे वो देखेंगे रासायनिक विशेषताओं के आधार पर। तो देखिए, सामान्य रूप से ऊंचाई, तापमान और वायुदाब की विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल को पांच तापीय मंडलों में विभाजित किया जाता है। किस किस आधार पर हम ये वर्गीकृत कर रहे हैं? ऊंचाई, तापमान और वायुदाब, इनकी विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल को पांच तापीय मंडलों में विभाजित किया जाता है। ये कौन-कौन से हैं? सबसे पहले है आपका क्षोभ मंडल, उसके बाद है समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, तापमंडल और सबसे बाहर है बाह्य मंडल या आयतन मंडल। तो इन पांच में आज हम जो क्षोभ मंडल है और समताप मंडल है उसमें <clears throat> इसको, इसके बारे में आज हम इसमें पढ़ेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे मध्यमंडल, तापमंडल और बाह्यमंडल। तो हम सबसे पहले देखते हैं क्षोभ मंडल के बारे में। ये आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये आपका ट्रोपोस्फीयर है, फिर स्ट्रेटोस्फीयर है, मीजोस्फीयर है, थर्मोस्फीयर है और सबसे बाहर एग्जोस्फीयर है। ये पांच मंडल हैं इसमें, ठीक है। इसको हम डिटेल में अभी देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्षोभ मंडल। तो हम देखते हैं क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर के बारे में। ट्रोपोस्फीयर जो है वायुमंडल की सबसे निचला संस्तर है, सबसे निचली परत है, जिसको क्या कहते हैं, क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर। क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर जो वर्ड है, जो ट्रोपोस्फीयर वर्ड है, ये ग्रीक भाषा के शब्द ट्रोपोज से मिलके बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ है मिश्रण या विक्षोभ या, या तो मिक्सचर या टर्बुलेंस। क्योंकि इसमें विक्षोभ होता है, संवहन होता है, इसी वजह से इसको विक्षोभ मंडल कहा जाता है। क्षोभ मंडल विक्षोभ या टर्बुलेंस और भंवर के प्रभुत्व द्वारा पहचाना जाता है। तो जो मौसमी परिघटनाएं घटित होती हैं वो आपके ट्रोपोस्फीयर में घटित होती है। क्षोभ मंडल के ऊपरी सीमा पर कई प्रकार की संवहनीय घटनाओं के कारण इस मंडल को संवहनीय मंडल भी कहते हैं। ठीक है, जैसा कि मैंने कहा कि इसको संवहनीय मंडल भी कहते हैं या विक्षोभ मंडल भी कहते हैं। इसके बाद आप देखोगे इसकी सतह से ऊंचाई लगभग तेरह किलोमीटर होती है। ध्रुवों के निकट ये आठ किलोमीटर के आसपास मिलता है और विषुवत रेखा पर ये अट्ठारह किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई ध्रुवों पर अधिक होती, ध्रुवों पर कम होती है और विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई अधिक पाई जाती है। ठीक है, इसकी विषुवत रेखा पर ऊंचाई अधिक होती है। क्यों होती है? क्योंकि तीव्र वायु प्रवाह के कारण ताप का अधिक ऊंचाई तक संवहन होता है। विषुवत रेखा पर चूंकि वायु प्रवाह तीव्र होता है, अर्थात संवहनीय धाराएं स्ट्रांग होती हैं, इस वजह से क्या होता है कि विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई अधिक पाई जाती है और ध्रुवों के निकट इसकी ऊंचाई कम पाई जाती है। इस संस्तर में वायुमंडल के समस्त गैसीय द्रव्यमान का पिछहत्तर प्रतिशत भाग केंद्रित होता है। पूरा जो वायुमंडल है उसका जो गैसीय द्रव्यमान है उस द्रव्यमान का पिछहत्तर प्रतिशत भाग केवल क्षोभ मंडल में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त इसमें धूलकण और जलवाष्प भी मिलते हैं। जो जलवाष्प की मात्रा है वो भी देखोगे आप तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ जाने पर कम होएगी।
ठीक है, लेकिन जो इसका जो सर्वाधिक संकेंद्रण है जलवाष्प का और धूल कणों का, वो क्षोभ मंडल में आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही सबसे जो प्रमुख विशेषता इस मंडल की है वो यह है कि प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर यहाँ पर जो तापमान है वो एक डिग्री सेंटीग्रेड कम हो जाता है। मतलब जैसे जैसे आप क्षोभ मंडल में ऊंचाई पे जाओगे तो प्रति 165 मीटर पर तापमान में एक डिग्री सेंटीग्रेड की कमी आएगी। ठीक है, या आप ये कह सकते हो कि एक किलोमीटर ऊंचाई पर जाने पर तापमान में साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड की कमी आती है। इस कमी को हम कहते हैं सामान्य ताप पतन दर, नॉर्मल लैप्स रेट। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है कि क्षोभ मंडल में जो ताप कम होता है ऊंचाई पर जाने पे, वो होता है आपका एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड या साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है एक किलोमीटर ऊंचा जाने पे। तो ये ध्यान रखना है आपको कि नॉर्मल लैप्स रेट क्या होती है। नॉर्मल लैप्स रेट होती है कि क्षोभ मंडल में जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाते हैं तो तापमान में कमी आती है और उसकी दर इतनी होती है और ये कहलाता है सामान्य ताप पतन दर या नॉर्मल लैप्स रेट। अच्छा, ये आप देख सकते हो नॉर्मल लैप्स रेट है। जैसे जैसे हम ऊंचे जा रहे हैं, हाइट पे जा रहे हैं, उसी हिसाब से जो तापमान है वो कम होता जा रहा है। ये तापमान देखिए आप यहाँ पे फ़ारेनहाइट में है, इधर जाने पे तापमान में कमी आ रही है और ये आपका एल्टीट्यूड है। अब ये देखते हैं कि ऊंचाई के साथ तापमान में ये कमी क्यों आती है। देखिए दो वजह से कमी आती है। पहला, ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय गैसों के घनत्व और वायुदाब में कमी आती है, फलस्वरूप वायु फैल के ठंडी होती है। वायु फैल के ठंडी होगी तो तापमान में कमी आएगी। और वो ठंडी क्यों होती है, फैलती क्यों है? क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे वैसे वैसे जो हवा है, वायु है, उसका घनत्व कम होगा और वायुदाब में भी कमी आएगी। दूसरा कारण क्या है? दूसरा कारण यह है कि वायुमंडल का जो निचला भाग है वो गर्म किस प्रकार होता है? वो सौरिक विकिरण के अवशोषण से गर्म नहीं होता, वरन जैसे सपोज करो, आ, मैं बताता हूँ, ये आपका धरातल है, ये सूर्यताप आ रहा है, इंसोलेशन आ रहा है, सूर्य का प्रकाश आ रहा है, तो जो ये भाग है ये गर्म कैसे होता है? ये सीधा जो किरणें आ रही हैं उससे गर्म नहीं होता है। ये होता है, ये जो सतह है ये क्या करती है, जो भी सौरिक विकिरण आ रही है उनको अवशोषित करती है, उसके बाद में उनको विकिरित करती है, वापस बाहर भेजती है। तो जो वापस जाने वाली किरणें हैं इनकी वजह से जो धरातल है वो गर्म होता है। और उसमें क्या होता है, कौन-कौन सी क्रियाविधियाँ संचालित होती हैं? परिचालन, संवहन और विकिरण, इनके माध्यम से गर्म होता है। इस वजह से जो नीचे वाला भाग है वो अधिक गर्म रहता है और ऊपर जाते हैं जैसे जैसे तो तापमान में कमी आती है। तो हमने देखा ये कि ये दो कारण हैं जिनकी वजह से जो तापमान में कमी देखने को मिलती है। इसके बाद हम देखते हैं देखिए, ये जो नॉर्मल लैप्स रेट है, इसमें क्या होता है, तापमान में ऊपर जाने पे कमी आएगी, लेकिन इसकी विपरीत परिघटना होती है जिसको बोलते हैं तापीय प्रतिलोमन या टेम्परेचर इन्वर्जन। इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि कुछ विशेष दशाओं में या परिस्थितियों में ऊंचाई के साथ साथ तापमान में वृद्धि होती है। इसका मतलब क्या होगा कि अपेक्षाकृत ठंडी हवा के ऊपर गर्म हवा होती है, जबकि जनरली क्या होता है कि जो गर्म हवा होती है वो नीचे होती है, ठीक है, ठंडी हवा के ऊपर गर्म हवा पाई जाती है, तो तापमान प्रतिलोमन की दशा देखने को मिलती है। इसको हम डिटेल में बाद में पढ़ेंगे, इसमें कौन-कौन से कारक होते हैं जिनकी वजह से तापमान प्रतिलोमन की जो घटना है वो घटित होती है। अब इसके बाद देखते हैं, देखिए क्षोभ मंडल की एक और विशेषता क्या है कि मौसम और जलवायु संबंधित सभी परिघटनाएँ, जैसे बादल बनना, बादलों में गरज उत्पन्न होना, तूफान, सभी इसी मंडल में घटित होते हैं। वायु के वेग में ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ वृद्धि होती है। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वैसे वैसे वायु की जो तीव्रता है वो बढ़ती जाती है। उसका एक प्रमुख कारण क्या है? उसका प्रमुख कारण यह है कि जो घर्षण बल है वो कम होता जाता है और इसका अधिकतम जो वेग है वो क्षोभ सीमा के पास होता है। क्षोभ सीमा मतलब जो क्षोभ मंडल और आपका समताप मंडल है उन दोनों के मध्य जो संक्रमण क्षेत्र है उसको बोलते हैं क्षोभ सीमा या ट्रोपोपॉज, ठीक है। वहाँ पर जो वायु का वेग होता है वो सर्वाधिक होता है। क्षोभ सीमा या ट्रोपोपॉज क्या होता है? क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा पर स्थित एक पतली परत है जो इसे समताप मंडल से पृथक करती है, ठीक है। दूसरी बात, क्षोभ क्षोभ रेखा, क्षोभ सीमा या ट्रोपोपॉज एक रेखीय आकृति ना होकर, रेखीय ना होकर ये मंडलीय होती है। मतलब क्या होता है, ये कोई ऐसे एक लाइन नहीं होती, ये एक जोन होता है, ठीक है, क्षेत्र होता है जो समताप मंडल और क्षोभ मंडल के मध्य पाया जाता है। इसकी ऊंचाई विषुवत रेखा पर अधिकतम क्यों होती है अधिकतम? क्योंकि मैंने कहा कि जो क्षोभ मंडल है वो अधिकतम ऊंचाई पाई जाती है विषुवत रेखा पर, क्योंकि वहाँ पर संवहनीय धाराओं के कारण से जो विक्षोभ उत्पन्न होता है वो अधिक ऊंचाई तक होता है और ध्रुवों पर यह न्यूनतम होती है। मध्य और उच्च अक्षांशों में मौसम के अनुसार ट्रोपोपॉज की ऊंचाई में परिवर्तन होता रहता है। तो ये कोई फिक्स नहीं है, ट्रोपोपॉज की ऊंचाई में परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। तो ये हो गया क्षोभ मंडल। अब बात करते हैं हम अगले मंडल की, जो है समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर। तो आप देखोगे कि समताप मंडल क्या है, क्षोभ मंडल के ऊपर अवस्थित है और ये लगभग 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है, है ना। इस मंडल के निचले भाग में तापमान लगभग समान रहता है, इसी वजह से इसको बोलते हैं समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर।
पृथ्वी की सतह से 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में कमी आती है। जैसा कि मैंने आपको कहा, यह है आपका क्षोभ मंडल वाला क्षेत्र। तो क्षोभ मंडल में तापीय तापमान में जो नॉर्मल लेप्स रेट है या सामान्य ताप पतन दर है, उसके आधार पर इसमें 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक कमी देखने को मिलती है। तत्पश्चात तापमान में धीरे धीरे वृद्धि होती है, तापमान में वृद्धि होती है। समताप मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि क्यों होती है? ये होती है ओजोन गैस द्वारा पराबैंगनी किरणों के अवशोषण के कारण होती है। समताप मंडल में आ, क्या होता है, ओजोन गैस पाई जाती है जो क्या करती है, जो पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है, और जब वो अवशोषित करेगी पराबैंगनी किरणों को तो उसकी वजह से जो तापमान है उसमें वृद्धि देखने को मिलेगी। ओजोन की अत्यधिक सघनता वाले निचले हिस्से को ओजोन मंडल कहते हैं। तो समताप मंडल में जो जहाँ पर ओजोन की सघनता अधिक पाई जाती है उसको हम कहते हैं ओजोन मंडल। लगभग 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर समता तापमान में गिरावट प्रारंभ हो जाती है, ठीक है। उसके बाद में 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान में फिर से गिरावट प्रारंभ हो जाती है और यह समताप मंडल की अंतिम सीमा होती है, मतलब समताप मंडल का अंतिम छोर होता है। इस, इसको हम कहते हैं स्ट्रेटोपॉज। स्ट्रेटोपॉज में, स्ट्रेटोपॉज क्या हो गया? समताप मंडल और जो इसके बाहर का मंडल है, मध्य मंडल, उनके मध्य का जो क्षेत्र है, संक्रमण क्षेत्र है, उसको कहते हैं स्ट्रेटोपॉज। अर्थात ये समताप मंडल का एंड है, अंतिम सिरा है। इसके ऊपर तापमान फिर से कम होने लगता है। अब ध्रुवों पर समताप मंडल की मोटाई सर्वाधिक होती है और विषुवत रेखा पर यह न्यूनतम पाई जाती है। उल्टा है, क्षोभ मंडल की जो सर्वाधिक ऊंचाई होती है वो कहाँ पर मिलती है? वो मिलती है आपको विषुवत रेखा पर, और समताप मंडल की सर्वाधिक ऊंचाई या सर्वाधिक मोटाई आपको मिलती है ध्रुवों के ऊपर। सबसे प्रमुख विशेषता है समताप मंडल की कि यह मंडल मौसमी परिवर्तन रहित होता है, इसमें कोई मौसमी परिघटना घटित नहीं होती। इसीलिए यह जो मंडल है यह विमानों की उड़ान के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है। जो प्लेन्स उड़ते हैं वो यहाँ इसी मंडल में वो उड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर टर्बुलेंस या विक्षोभ नहीं होता। स्थिर दशा, शुष्क पवन, मंद पवन संचार, बादलों का प्राय अभाव होना, ओजोन के सांद्रण आदि के कारण इस मंडल में मौसमी मौसमी परिघटनाएँ हार्डली घटित होती हैं। बहुत ही कम मौसमी परिघटनाएँ यहाँ पर घटित होती हैं। कहने का मतलब यह है कि ये जो मंडल है वो शांत मंडल कहलाता है, होता है। <clears throat> कभी कभी आप देखोगे तो निचले समताप मंडल में उच्च स्तरीय पक्षाभ मेघ सिरस क्लाउड्स पाए जाते हैं, जिनको बोलते हैं मदर ऑफ़ पर्ल क्लाउड या नेक्रियस क्लाउड्स। ये हम बादल जब पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे कि पक्षाभ मेघ क्या होते हैं। तो ये आप यहाँ याद रखिए कि यहाँ पर जनरली जो है निचले स्तरों में पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं, जिनको मदर ऑफ़ पर्ल क्लाउड या नेक्रियस क्लाउड कहते हैं। ठीक है तो ये एग्ज़ाम में पूछा गया है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था कि मदर ऑफ़ पर्ल क्लाउड कहाँ पाए जाते हैं। तो ये पाए जाते हैं आपके समताप मंडल में। इनका दूसरा नाम है नेक्रियस क्लाउड्स। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो समताप मंडल है उसमें ओजोन गैस पाई जाती है, तो लेकिन ओजोन है उसका क्षरण हो रहा है, ओजोन डिप्लीट हो रही है। तो ओजोन क्षरण हो क्यों रहा है उसको देखते हैं। देखिए, वायुमंडल में रासायनिक यौगिकों जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स सीएफसी, इसका उत्सर्जन ओजोन परत के लिए हानिकारक है। मतलब जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, जो रेफ्रिजरेशन के जितने भी इक्विपमेंट्स है उसमें यूज़ होता है, उसके वजह से कार्बन, ये ओजोन है उसका क्षरण हो रहा है। सीएफसी क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन परमाणुओं से युक्त कृत्रिम औद्योगिक रासायनिक यौगिक है। सीएफसी कृत्रिम औद्योगिक रासायनिक यौगिक है जिसका उपयोग रेफ्रिजरेशन यूनिट्स में किया जाता है। ठीक है, शीत, शीतलन वाले जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनमें सीएफसी का उपयोग किया जाता है। अब सीएफसी का रेफ्रिजरेशन प्रणाली में तरल पदार्थ के रूप में सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। जब सीएफसी वायु में उत्सर्जित होते हैं तो लंबवत वायुमंडलीय परिसंचरण द्वारा वो समताप मंडल में ओजोन परत तक पहुँच जाते हैं। ठीक है, सीएफसी आपके निकलते हैं क्षोभ मंडल में, लेकिन क्षोभ मंडल से जो संवहन होता है, जो वायु का ऊर्ध्वाधर संवहन होता है, मतलब वायु धरातल से उठ के ऊपरी भागों में जाती है, तो उसके वजह से जो सीएफसी एलिमेंट्स हैं वो समताप मंडल में पहुँच जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आप देखोगे कि सीएफसी किस प्रकार से ओजोन क्षरण करती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर क्लोरीन परमाणु को मुक्त कर देता है, मतलब क्लोरीन आपका फ्री हो गया। अब ये फ्री क्लोरीन क्या करता है, ये जो फ्री क्लोरीन का परमाणु है वो ओजोन के साथ अभिक्रिया कर क्लोरीन मोनोऑक्साइड बना देता है, सीएलओ बना देता है। सीएल ऑक्सीजन के साथ ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करता है और सीएलओ बना देता है। ठीक है, साथ ही ये O2 release कर देता है। मतलब जो आपका ओजोन था वो किसमें बदल गया, ऑक्सीजन में, और Cl बन गया ClO में, तथा ओजोन को ऑक्सीजन अणुओं के रूप में विघटित कर देता है। ठीक है, ऑक्सीजन अलग हो गया और ClO बन गया। क्लोरीन मोनोऑक्साइड जो ClO है पुनः ऑक्सीजन परमाणु से अभिक्रिया कर ऑक्सीजन अणु और क्लोरीन परमाणु को मुक्त कर देता है। ये जो ClO बना फिर ओ ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगा। ये फिर क्या करेगा, ऑक्सीजन अणु और क्लोरीन को मुक्त कर देता है। मतलब सी एल ओ, फिर सी एल और ओ, ये सी एल हो गया, ऑक्सीजन अणु और क्लोरीन परमाणु, क्लोरीन को फिर से ये मुक्त कर देगा। अब इसके वजह से क्या होता है, एक श्रृंखला अभिक्रिया बन जाती है। जो सी एफ सी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, एक श्रृंखला अभिक्रिया बना देते हैं जिसमें सी एल और ओ टू बनता रहता है। तो इससे क्या होगा कि जो ओजोन है उसकी कमी आती रहती है, ओजोन में क्षरण होता रहता है। इस, इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि C L O, C L और ओ का जो रिएक्शन हो रहा है उससे क्या हो रहा है आपका C L O plus O, तो ये सी एल और ओ टू बाहर निकल रहा है, ठीक है। सी एल जब ओजोन के साथ क्रिया कर रहा है तो सी एल ओ बना रहा है और ओ टू बाहर निकाल रहा है। तो मतलब ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, लेकिन ये क्या यूज़ कर रहा है, ओ थ्री, ओ थ्री जो है उसको यूज़ कर रहा है, ओजोन को यूज़ कर रहा है, ओजोन को डिस्ट्रक्ट कर रहा है, ओजोन को समाप्त कर रहा है और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को रिलीज़ कर रहा है, ठीक है। तो किसकी कमी हो जाएगी, ओजोन की। और ये जो अभिक्रिया है ये एक बार प्रारंभ हो जाती है तो ये फिर श्रृंखला अभिक्रिया के रूप में आगे भी चलती रहती है। तो इस वजह से क्या होता है कि ओजोन की जो मात्रा है वो समताप मंडल में कम हो जाती है और उस परत में जो ओजोन परत है, ओजोन लेयर है, उसमें क्षरण प्रारंभ हो जाता है। अब आप देखेंगे कि ओजोन की मात्रा में सबसे अधिक गिरावट ध्रुवीय क्षेत्रों के आसपास देखी जाती है। जो पोलर एरियाज हैं वहाँ पर जो ओजोन की मात्रा है वो सबसे तेज़ी से वहाँ पर कम होती है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है समताप मंडल में पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक बादलों का पाया जाना या ने, नेक्रियस बादलों का पाया जाना। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक बादल या नेक्रियस क्लाउड्स पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये जो यहाँ पर जो क्षरण होता है ओजोन का वो ज़्यादा होता है। और वो क्यों होता है? क्योंकि इन बादलों में नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 उपस्थित होते हैं। नाइट्रिक एसिड की उपस्थिति के कारण क्लोरीन उत्प्रेरित ओजोन ह्रास की क्रिया तीव्र हो जाती है। नाइट्रिक एसिड है वो जब उपस्थित होता है तो जो ओजोन डिप्लीट होता है, ओजोन में कमी आती है, वो बढ़ जाती है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ओजोन परत के संरक्षण के लिए कुछ कन्वेंशन है, वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले वियना कन्वेंशन। वियना कन्वेंशन क्या है? ये 1985 में इस पे सिग्नेचर किए गए। यह इसका क्या काम है? यह है ओजोन परत पर मानव गतिविधियों के प्रभाव पर अनुसंधान एवं विकास को प्रोत्साहित करता है।
इसका उद्देश्य है ओजोन परत को क्षति पहुँचाने वाली गतिविधियों के विरुद्ध विधायी और प्रशासनिक उपाय को स्वीकृति प्रदान करना। ठीक, तो वियना कन्वेंशन क्या है? ओजोन परत संरक्षण के लिए लाया गया, एटीन, 1985 में इस पर सिग्नेचर किए गए। इसके बाद में 1987 में कन्वेंशन आया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये एक प्रोटोकॉल है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? ओजोन परत की रक्षा के क्रम में ओजोन क्षयकारी पदार्थों, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस, ठीक है, ओडीएस जिनको बोलते हैं, के उत्पादन और खपत को कम करना है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और वियना कन्वेंशन दोनों ही हैं जो ओजोन परत संरक्षण से संबंधित कन्वेंशंस हैं। इसके बाद में अभी रिसेंटली जो आया है आपका, वो आया है किगाली समझौता, 2016 में हुआ। और किगाली कहाँ पे है? ये रवांडा के, रवांडा की सिटी है किगाली। इसमें किया गया कि जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, एच एफ सीज हैं, एच एफ सी श्रेणी की जो ग्रीन हाउस गैस हैं, उनके उत्सर्जन को कम करने के लिए ऐसा किया गया। और किगाली समझौता क्या करता है? 1987 के जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है उसमें संशोधन प्रस्तुत करता है, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग हेतु जिम्मेदार गैसों को भी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में सम्मिलित किया गया है। किगाली समझौता या जो बोलें कि जो एच एफ सीज हैं, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स हैं, चूँकि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स भी जो है ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हैं, तो किगाली समझौते में क्या किया गया है कि जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है उसमें सी एफ सीज़ के साथ साथ एच एफ सीज़ हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को भी कम करने के लिए संशोधन प्रस्तुत किया गया है और 2019 से यह बाध्यकारी ऑलरेडी हो चुका है। तो आपको याद रखना है इसमें, जब ओजोन संरक्षण की बात करेंगे तो हम बात करेंगे वियना समझौते की, वियना कन्वेंशन की, उसके बाद में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में और किगाली समझौता। तो ये जो तीनों आपके प्रोटोकॉल या कन्वेंशंस हैं, इन्होंने जो ग्रीन हाउस गैसेस, ये आपके जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हैं या फिर ऐसे सब्सटेंसेस या पदार्थ जो ओजोन क्षरण के लिए उत्तरदायी हैं, उनको कम करने के लिए ये प्रयासरत हैं। तो आज हम इतना ही देखेंगे। अगली क्लास में हम जो बचे हुए मंडल हैं या बची हुई जो परतें हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। Thank you.